Hello everyone, welcome back to our channel. तो आज हम करेंगे NCERT class 10th computerscience IP UNIT 4 है, एम एस एक्सेल है जिसमें digital data tabulation, spreadsheet, size, font, alignment of text, inserting and deleting cells. हमने जो है टेक्स्ट जो आपका सेल है उसमें फॉन्ट साइज, अलाइनमेंट और डिलीट और इंसर्ट सेल कैसे करते हैं ये सीखेंगे। लास्ट वीडियो में हमने जो है, अ, editing and formatting of worksheet including changing colour ये सीखा था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के हम इस वीडियो को। Alignment of text, select the cells that have the text you want align. सबसे पहले तो आपने क्या करना है, उस सेल को सिलेक्ट करना है जिसको आपने अलाइन करना है, और फिर आपने जो है होम टैब पे जाना है, ठीक है। जैसे आपको दिखाई दे रही है top line, middle line, bottom line, ये आपकी, ठीक है, centre line, right align, okay, ये आपके अलाइनमेंट ग्रुप में आती हैं, होम टैब पे अलाइन ग्रुप में आती हैं, ओके। चेंज फॉन्ट टाइप यहाँ से आप चूज कर सकते हैं एंड, uh, जो आपका फॉन्ट होता है उसके आप टाइप को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो आपके लिए उसको क्या करना पड़ेगा, आपने जो है सबसे पहले जो है वर्कशीट जो आप ओपन कर लेनी है और उसमें जो है सेल आपने सबसे पहले जो है सिलेक्ट करना है, ठीक है। Select the cell containing the text you want to change. सबसे पहले तो आपने जो है उस सेल के टेक्स्ट सिलेक्ट कर लेना है जिसको आपने चेंज करना है एंड फिर आपने जो है डाउन एरो पे, एरो पे क्लिक करना है next to the font field on the format bar, ठीक है, जहाँ पे आपका बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन जो हमने कल आप, लास्ट वीडियो में आपको बताए थे, ठीक है, तो वहाँ पे आपने क्लिक करना है और उस पर क्लिक करने के बाद जो है डाउन एरो होगा, ठीक है, for the font you should be able to select the from each of the installed fonts on your computer, और इसमें से जो है आपने अपने डिजायर्ड अकॉर्डिंग जो है वो अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग जो भी आपकी इच्छा है उसको आप चूज कर लेंगे। नाउ इसके बाद फिर आता है आपका नोट, बोलता है स्पेशली आपको कि if the selected cell does not contain any text, यदि आपके सेल में जो है कोई टेक्स्ट कंटेन नहीं है, ठीक है, the font type will change as soon as you type new text into the cell. तो आपका जो फॉन्ट टाइप होगा वो तभी चेंज होगा जब आप उस सेल में जो कुछ न्यू टेक्स्ट टाइप कर देंगे। चेंजिंग फॉन्ट साइज, और इसमें जो है आप फॉन्ट का साइज भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है, फॉन्ट का साइज और कलर दोनों चीज आप चेंज कर सकते हैं। आपने जैसे क्या करना है, सबसे पहले तो आपने उस, अ, सेल को के टेक्स्ट को जिसमें आपने टेक्स्ट रखा है सेल में, उस सेल को सिलेक्ट कर लेना है जिसको आप चेंज करना चाहते हैं, ठीक है, the text that you want to change, and, uh, आपने फिर डाउन एरो पे जाना है, ठीक है, next to the size box of the on the format bar पे, and, uh, typically the default size is 11 और 12 as shown in the above example, जैसे कि आपको दिखाया है यहाँ पे देखिए। Uh, और after clicking the down arrow for the size you should have a selection of a different size to choose. Some fonts may not scale properly, so they may uh, have limited size options. If the selected cell does not contain any text, similar जो है, अगर आपके इसमें वो टेक्स्ट नहीं होगा तो फिर आप जब इसमें चेंज करेंगे, साइज उसमें टेक्स्ट आप टाइप करेंगे तब आपका ये सेल जो है वो चेंज करेगा फॉन्ट साइज को।
इसी तरह आपका ये दे, ये है आपका, ठीक है बाई डिफ़ॉल्ट जैसे इलेवन और ट्वेल्व ही दिखाता है, ठीक है, ये आपको जो है हम मार्क कर रहे हैं, ये इलेवन ठीक है, यहाँ से आप जो है इसका फॉन्ट साइज़ चेंज कर सकते हैं, ठीक है फॉन्ट ग्रुप में होम पे होम फॉन्ट ग्रुप में। ना वो आप जो है फॉन्ट कलर तो ये फॉन्ट कलर ठीक है, ये रेड कलर का आपको जो है अंडरलाइन किया हुआ, ये आपका फॉन्ट कलर होता है। तो जब आप जो है जैसे लाइक या सौरभ लिखा हुआ है, अगर आपने इसकी थीम को चेंज करना है तो आप जो है यहाँ पे कलर में आएँगे डाउन एरो पे जाएँगे, फिर ठीक है, फिर यहाँ से आप जो है अपना आपको जो भी कलर चाहिए इसमें से आप चूज करके जो है सिलेक्ट ओके कर देंगे तो आपका जो कलर होगा वो चेंज हो जाएगा। Okay inserting and deleting cell तो आप जो है किसी भी सेल को इंसर्ट भी कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं, ठीक है, ये आपको दिखाया गया है, ठीक है। तो आपने न्यू सेल इंसर्ट करना है तो आपने क्या करना है, वर्कशीट में select the cell row और column where we want the new blank cell. सबसे पहले तो आपने उस रो और कॉलम सेल को सिलेक्ट करना है जहाँ पे आपको जो है न्यू ब्लैंक सेल को इंसर्ट करना है, ठीक है। फिर उसके बाद आपने क्या करना है, ये देखिए, फिर आपको जो है डाउन एरो दिखेगा and attach to the insert button in the cells group on the home tab. फिर होम टैब पे आपने इंसर्ट पे जो है नया क्लिक कर देना है तो आपको ये आता है इस तरह से फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, display insert option, shift cell down करना है, राइट करना है या एंटायर रो में करना है, एंटायर कॉलम में करना है, जैसे भी आपकी इच्छा हो तो आप इसमें क्लिक कर देंगे, ठीक है। अगर आपको राइट साइड पे करना है तो राइट पे करेंगे, डाउन पे करना है तो डाउन पे, और एंटायर रो में करना है तो उस पर देन ओके कर देंगे। डिलीटिंग सेल्स रोज और कॉलम, और आप जो हैं जो अननेसेसरी सेल रो और कॉलम होंगे उनको आप इजीली जो है डिलीट भी कर सकते हैं, ठीक है। इसमें जो है ये आप जैसे कि ये आपको एक एक स्कूल वर्कशीट बना के बताई हुई है, ठीक है, ये स्कूल वर्कशीट है, तो इसमें जो है आपको कोई भी रो सेल कॉलम अगर अननेसेसरी लगता है तो उसको आप रिमूव भी कर सकते हैं। तो आपने जो उसको चूज सिलेक्ट करना है, ठीक है, उस रो और कॉलम को, जैसे लाइक सी वन है, ठीक है, तो आपने क्या करना है, डिलीट पे जाना है फिर, ठीक है, आप यहाँ पे जो है डिलीट पर जाएँगे, ठीक है, होम टैब में आपको डिलीट का ऑप्शन मिलेगा और फिर डिलीट सेल करना है, डिलीट शीट की रो ही करनी है, डिलीट शीट कॉलम करना है या पूरी डिलीट शीट करनी है, ठीक है। लाइक डिलीट सेल करना है तो इस पर क्लिक कर देंगे, ओके कर देंगे, ठीक है। शिफ्ट सेल लेफ्ट, ठीक है, अगर आपने जो है किसी it is use to move entries from neighbouring column from the right to the left to fill in gaps created when we delete the cell selection. अगर आपको जो है किसी सेल को जो है शिफ्ट करना है, लेफ्ट करना है, तो आप जो है राइट पे क्लिक करके जो है वो अगर उसका गैप है, ठीक है, तो उसको जो है डिलीट कर सकते हैं, ठीक है, सिलेक्टेड सेल को, ठीक है, इंटायर रो को भी, इंटायर कॉलम को भी इस तरह से आप कर सकते हैं। फिर आप में जो इसमें आ जाता है कि फार्मूला, इसमें बाय डिफॉल्ट फार्मूलाज भी होते हैं, ठीक है, तो entry formula in cell using operator, ठीक है, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन। तो फॉर्मूला क्या होता है, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए। तो formula is an expression which calculates the value of a cell. Formula जो है एक एक्सप्रेशन होता है जो कि एक सेल की वैल्यू को कैलकुलेट करता है।
Function are pre defined formulas are already available in Excel. और फ़ंक्शन जो हैं एक प्री डिफाइंड फार्मूलाज होते हैं जो कि हमारे एम एस एक्सेल में ऑलरेडी अवेलेबल होते हैं। फ़र्स्ट में हमारा एडिशन, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जो है आपको बोलता है cell A three below contains a formula which adds the value of cell A to the value of cell A one. ये जो बोलते हैं कि जो हमारा ए थ्री सेल है वो, वो काउंट करेगा, एडिशन करेगा सेल ए वन की वैल्यू और ए टू की वैल्यू, ठीक है। ये ए वन की वैल्यू और ए टू की वैल्यू को अगर हमने काउंट करना है तो आप क्या करेंगे, ये हमारी फंक्शन बार है, फॉर्मूला बार है, ठीक है, एफ एक्स ये हमारे फॉर्मूला बार है, ठीक है। तो ये फॉर्मूला बार में हमने क्या टाइप किया, हमेशा all the formulas in M S Excel start with the sign of is equal, ठीक है, is equal के साइन से ही हमारा जो फॉर्मूला स्टार्ट होता है, इसमें ध्यान रखेंगे। तो is equal सम, सम करना है हमने into A one to A two, A one से लेके ए टू का हमने क्या करना है, एडिशन करना है। तो इसने कर दिया ए वन की वैल्यू टू थी, ए टू की वैल्यू थ्री थी, ठीक है। इतने सा अगर हमारे पास सौ की काउंट करनी है तो हम अलग अलग से काउंट नहीं कर सकते हैं, तो हम फॉर्मूला पुट करके जो है वो काउंट करेंगे। तो ये हमारे ऐड करके बता दिया इसने फाइव, ठीक है। एंटरिंग अ फॉर्मूला ये बताया, ठीक है, ए वन प्लस टू, ठीक है, हमने आपको ये बताया is equal to A one plus A two, तो ये आपका फाइव करके दिया। उसी तरह आपका सब्ट्रैक्शन आ जाता है, तो ए वन, ठीक है, minus A two is equal का साइन जरूर लगाएँगे, ठीक है। तो ये बता देगा आपको काउंट करके, तो आपका आ गया माइनस वन, ठीक है, माइनस वन। इसी तरह जो है आपका ये मल्टीप्लिकेशन आया, ठीक है। तो मल्टीप्लिकेशन में आपको जो है वो ये दिया हुआ है multiplication Excel performs multiplication A one, ये आपका जो स्टार की तरह साइन है ये आपका मल्टीप्लाई का साइन होता है, A one multiply by A two. तो next Excel adds the value of cell A three to this result. For example आपको is equal to A one into A two plus A three, ठीक है। तो ये आपका टोटल मिल इसका मल्टीप्लाई करके आ गया सिक्स। इसी तरह आपका जो है डिवाइड आता है, तो डिवाइड करने के लिए भी आपने क्या करना है, A one upon B one, ठीक है। ए लाइक इस तरह की इसकी वैल्यू जो इस साइड को है, ठीक है, इस तरह से है। तो आपने क्या किया, A one divided by B one, तो ए वन और बी वन डिवाइडेड बाय कितना आया, फाइव आया, ओके। या फिर आप जो इसको इस तरह से कर सकते हैं, ठीक है, ये है आपका, ठीक है। यहाँ पे आप आपकी जो फॉर्मूला बार है वहाँ पे भी आप टाइप करके is equal का साइन लगा के कर सकते हैं। आगे आता है आपका relative referencing, absolute reference and mixed referencing क्या होती है। तो cell reference is method to access the various cell. Cell reference जो है एक मेथड होता है वेरियस सेल को एक्सेस करने का, ठीक है। Cell reference is very important for calculation Excel. आपका जो सेल रेफरेंस होता है वो एक्सेल में कैलकुलेशन के लिए बहुत जरूरी होता है। Cell reference means to calculate important calculations by using a cell address or a range of cells for a formula to calculate the result of the formula in worksheet. Uh, we can use a cell reference for a single formula or for multiple formulas. इसको जो है हम सिंगल फॉर्मूला के लिए भी यूज कर सकते हैं और मल्टीपल फॉर्मूलाज के लिए भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो there are three types of cell references, relative references, absolute and mixed references. Relative reference की डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए। Relative reference is used by default in M S Excel. Relative reference जो वो बाय डिफॉल्ट ही एम एस एक्सेल में यूज किया जाता है। Okay, when it is copy to multiple cells then it is it change according to cell position. अगर, uh, और यदि हम जो है इसको मल्टीपल सेल्स को कॉपी किया जाता है तो ये हमारे सेल के पोजीशन के अकॉर्डिंग जो है ऑटोमेटिक चेंज हो जाता है। फिर देखिए यहाँ पे आपको बोलता है कि example, if you want to calculate a formula in cell D two is equal to V two plus C two and you copy it to cell D3, then it becomes is equal sign है आपका V3 plus C3. Take the following example to use it. ठीक है, नेटवर्क डेज निकालना है तो आपने ये आपको एक, जो है, ठीक है, आप डिस्प्ले किया गया formula in cell E three, ठीक है, तो is equal to V two plus C two किया हमने, is equal to V two plus C two, okay. तो E two plus V two निकालने के लिए, ठीक है, ये किया हुआ है, ठीक है, ये किया तो type the data in worksheet as shown in figure. सबसे पहले तो आपको ये डेटा फिगर भरनी पड़ेगी, फिल करनी पड़ेगी आपकी एक्सेल शीट में। And now type the formula in cell D two, D two, D और टू, ठीक है, ये डी एंड टू, इसमें आप, आप फॉर्मूला पुट करेंगे is equal sign A two plus V two, ठीक है, as shown in the figure, and your आपका रिजल्ट जो है वो फिर आपको शो हो जाएगा टोटल करके। एब्सोल्यूट रेफरेंस, ठीक है, एब्सोल्यूट रेफरेंस जब आप इसको कहते हैं, ठीक है, तो ये आपको बता देता है कि आप इस और इस सेल के डेटा को आप काउंट कर रहे हैं। Absolute reference, it is observed that sometimes you want that during copying a formula from one cell to another, its cell reference should not be changed. So in this case, the absolute reference is used in this type of reference. The cell address doesn't change even during copying a formula. And using this reference, we can keep our row column constant. और आप जो है इस जब absolute reference का यूज करते हैं तो हमें जो है रो और कॉलम को कांस्टेंट रखना पड़ता है। Dollar sign is use during typing a formula using absolute reference. और जो अब जो है अब अगर एब्सोल्यूट रेफरेंस का यूज कर रहे हैं तो आपका जो है यहाँ पे फॉर्मूला टाइप करने के लिए जो है आपको डॉलर का साइन लगाना पड़ेगा, not equal का, ठीक है, डॉलर का साइन भी लगाना ही पड़ेगा, इक्वल का साइन लगाना है बट डॉलर का साइन साथ में आपको जरूर लगाना पड़ेगा। Dollar sign can be use either for a row और अ कॉलम, और डॉलर साइन का यूज जो है वो रो और कॉलम के लिए यूज किया जाएगा, ठीक है। And you can also use it for work together. आप इसका जो यूज के लिए दोनों के लिए भी कर सकते हैं या एक एक के लिए, सिंगल के लिए भी कर सकते हैं। तो आप जैसे एग्जांपल देखिए यहाँ पे ये है आपका नेटवर्क डेज है, dollar A dollar one plus B two, ठीक है। तो आपको ये काउंट करके बताएगा डॉलर, मतलब काउंट करना है ए वन और ए टू की वैल्यू, आपको क्या करना पड़ेगा डॉलर ए डॉलर one, okay, dollar करना पड़ेगा। Type the data in worksheet as on figure, ठीक है। इस तरह से हमने सी वन में आप इसकी वैल्यू टोटल मार्क्स लेके आने हैं दो के, तो इस तरह से आपको करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके में जो है आपको ये आपके जो फॉर्मूला होगा वो कांस्टेंट रहेगा। एंड मिक्स्ड रेफरेंस जो होती है ये आपकी क्या होती है, मिक्स्ड रेफरेंस जो है वो कॉम्बिनेशन होती है रिलेटिव रेफरेंस और एब्सोल्यूट रेफरेंस का, ठीक है, दोनों का होता है। And mixed reference in, in mixed reference a dollar sign is use either to a column और अ रो, तो इसमें भी डॉलर साइन का यूज किया जाता है। Type the data in worksheet as shown in figure, इस तरह से आपको डेटा फिगर करना पड़ेगा सबसे पहले। And now type a formula in cell C one is equal to A one plus B dollar one, ठीक है। तो इसमें जो है इस तरह से आपका डेटा वैल्यू पुट करनी पड़ेगी, फॉर्मूला मतलब पुट करना पड़ेगा, तब आपकी जो है डेटा की वैल्यू निकल के आएगी, ठीक है। ये कॉपिंग रेफरेंस सेल्स बताया हुआ, ठीक है, इसको कॉपी करके यहाँ पे आ रहा है is equal to A one plus B dollar one. Now using statistical functions, आप स्टैटिकल फंक्शंस भी यूज कर सकते हैं। स्टैटिकल फंक्शन जो है वो आपके होते हैं sum, max, min, average and if function. सबसे पहले सम फंक्शन क्या होता है, ठीक है, ये आप यहाँ पे मिलते हैं इंसर्ट फंक्शंस में। Sum is use to calculate the total value of given variable. अगर आपको जो आपका टेबल, आपका जो डेटा है उसकी जो वैल्यू को टोटल करना है, टोटल निकालना है उसको, तो आप सम फंक्शन का यूज करते हैं, ओके, ठीक है। सम फंक्शन का इस तरह से यूज करते हैं, जैसे वन हंड्रेड, टू हंड्रेड, ठीक है, one fifty, two fifty, four hundred, इसकी टोटल निकालनी है तो आप सम फंक्शन का यूज करेंगे, ठीक है। इंसर्ट फॉर्मूला बॉक्स, आप जो है आप फॉर्मूला बॉक्स पे क्लिक करेंगे, ठीक है, ये फॉर्मूला बॉक्स पे क्लिक कर दिया आपने। नाउ आप क्या करेंगे, type is equal to sum into A one to A five, ठीक है, ए वन से लेके ए फाइव का आपने जो है सम निकालना है, ठीक है। जब आपने जो है इसको, और आप जो है ड्रैग करके भी, ठीक है, माउस से ड्रैग करके भी इसको ऐसे सिलेक्ट कर देंगे, ठीक है, यहाँ पे क्लिक करने के बाद तो भी आपका जो टोटल करके बता दिया, तो total sum of the data आया वन थाउजेंड वन हंड्रेड, ठीक है। इस तरह से इसमें जो आपको मतलब खुद मैन्युअली डेटा को कैलकुलेट करने की बजाय आप फंक्शन जो आपकी फॉर्मूला बार है वहाँ पे आप जो है फॉर्मूला बॉक्स से सम टोटल कर सकते हैं। इसके बाद आता है कि एवरेज, तो इसमें जो है average function is built in function in Excel that is categorized as a statistical function, जो जिसको कि एवरेज फंक्शन को जो है msexcel में स्टैटिकल फंक्शन की कैटेगरी में कैटेगराइज किया गया है। It can be use as a worksheet function in Excel and uh, the average function can be uh, entered as part of formula in a cell of a worksheet. Now example देखिए आपका वही सेम डाटा हमने लिया हुआ है, ठीक है। फिर आपने फॉर्मूला बॉक्स में यहाँ पे क्लिक करना है एंड now आपने क्या करना है, ये आपकी क्या है एवरेज निकालना है, तो आपने क्या किया इज इक्वल का साइन लगाया, एवरेज लिखा A one to A five, ठीक है, range A one to A five, ठीक है, ए वन सेल से लेके ए फाइव तक की आपको एवरेज निकालनी है तो आपको ये एवरेज निकाल के देता है टोटल टू ट्वेंटी इसकी एवरेज है। Now mean function जो है आपको मिनिमम वैल्यू रिटर्न्स करता है smallest number of numeric value ठीक है? आपकी जो रेंज ऑफ़ वैल्यूज़ हैं, उसमें जो आपकी स्मॉलेस्ट नंबरिक वैल्यू होगी, उसकी वैल्यू को रिटर्न करके बताता है मीन फ़ंक्शन ठीक है? तो इसको लिए भी आपको वही टाइप करना है। पहले सबसे पहले आपके डाटा टाइप करना है फॉर्मूला बॉक्स में जाना है और इजी इक्वल लगाना है आपने मेन फ़ंक्शन का मिन लिखना है and now cell A one to range cell A five ठीक है? आपने कर दिया तो आपको मिनिमम दे दिया कि वन हंड्रेड इसकी मिनिमम वैल्यू है ओके इसी तरह फिर आपका आता है मैक्स फ़ंक्शन ये आपको मैक्सिमम जो आपकी मैक्सिमम नंबरिक वैल्यू होगी, जो आपकी सेलेक्टेड रेंज होगी, उसको बताता है। ठीक है, इस तरह से आपने फिर फॉर्मूला बॉक्स में जाना है और आपने इस इक्वल का साइन लगाना है मैक्स लिखना है cell A one to range cell A five तक आपने लिखना है एंड आपकी ये जो बता दी है इसमें फोर हंड्रेड जो है वो उसकी मैक्स वैल्यू मैक्सिमम वैल्यू है। If function जो है आपका क्या करता है फ़ंक्शन जो लॉजिकल टेक्स्ट को टेस्ट को परफॉर्म करता है और आपको रिटर्न करता है ट्रू और फॉल्स स्टेटमेंट के रूप में रिज़ल्ट बताता है कि आपकी अगर वैल्यू ये है तो ट्रू है और इतनी नहीं है तो ये फॉल्स स्टेटमेंट है। Now for example to pass score above seventy अगर आपको बोलता है कि अगर आपका स्कोर सेवेंटी से अबव तो पास आना चाहिए तो if is equal का साइन आएँगे, ठीक है इफ़ ठीक है, इस तरह से आप इसको जो है कि अगर आपका ग्रेटर देन सेवेंटी है तो आ, पास होना चाहिए लेस देन सेवेंटी है तो फेल आना चाहिए तो ये आपको एंड और ये लॉजिकल फ़ंक्शन एंड और और से भी इसको डिनोट कर दिया जा सकता है। ठीक है इस तरह से आपका ये आ गया ठीक है जैसे विकास के नाइन्टी टू मार्क्स है तो उसको पास मेंशन किया जा रहा है हर्ष के एट्टी फाइव है तो पास किया लेकिन जब जिस गणवीर है तो इसके सिक्सटी फाइव मार्क्स है उसको फेल के मेंशन किया जा रहा है ठीक है तो इसमें जो है इस तरह से आप फॉर्मूला पुट कर सकते हैं। तो ये आपका लॉजिकल फ़ंक्शन में आता है। एंड uh, ये है फिर आपका जो inserting table in worksheet embedding charts of various types line pipe bar column and area chart होते हैं हमारे वर्कशीट में। तो what is table सबसे पहले तो आपको पता है कि टेबल क्या होता है तो table is the collection of row and column table जो है एक रो और कॉलम की कलेक्शन होती हैं, समूह होता है। Row is horizontal line in table row जो है एक हॉरिजेंटल लाइन होती है और जो हमारी कॉलम होता है वो वर्टिकल लाइन होती है, ठीक है? ठीक है, ये रो की डायरेक्शन है और ये कॉलम है, ठीक है? ये हमारे कॉलम है और ये हमारे रोज हैं और ये ये क्या है आपके सेल हैं। तो टेबल कैसे क्रिएट करते हैं तो आपने क्या करना है, सबसे पहले तो आपने सेल की रेंज को सिलेक्ट करना है और इसको जिसको कोई आपने टेबल की रेंज में कन्वर्ट करना है, फिर आपने जो इंसर्ट मेन्यू में जाना है, टेबल ग्रुप में जो आपने जो है टेबल इंसर्ट कर सकते हैं, आपको ये डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा, वहाँ से आप चूज़ कर लेंगे, ठीक है। इस तरह से ये ओपन होगा। फिर आप जो है इसमें जो है कितने आपको data where is the data for your table, तो आप इसको सिलेक्ट कर लेंगे, इतना ही आपको डेटा बनाना है, इसके डेटा का टेबल बनाना है, ओके पे क्लिक कर देंगे। नाउ है कि आपको वेरियस चार्ट्स कैसे बनाना है, तो आपका जैसे कोई भी डेटा की फिगर है, कोई अमाउंट है, तो उसका चार्ट बना सकते हैं। तो सबसे पहले पता होना चाहिए चार्ट क्या होता है। Chart is the tool in Excel that is use to represent data picture इसमें जो है आप अपने डेटा को पिक्चर के ग्राफ के रूप में जो है बता सकते हैं, ठीक है। तो चार्ट का एरिया, तो इसमें सबसे पहले आपको पता है कि एलिमेंट्स क्या होते हैं चार्ट्स के। तो चार्ट का एरिया होता है, डाटा मेकर होता है, ठीक है, डाटा मार्कर। तो चार्ट एरिया जो कि chart area contains everything inside the chart window, जो भी आपके इसमें जो है चार्ट का सारे पार्ट्स इंक्लूड होंगे चार्ट एरिया में। और डेटा पॉइंट क्या होता है, it is a symbol on the chart that represent a single value in worksheet. मतलब वो डेटा को मार्कर करता है कि लाइक किसी के मार्क्स इंग्लिश में इतने हैं तो वो उसको अलग मार्क कलर से दिखाएगा, एसएसटी के इतने हैं, हिंदी के इतने हैं, तो वो अलग अलग मार्क से बता देगा, डेटा को पॉइंट कर देगा, ठीक है। फिर इसमें एक्सेस आते हैं, डेटा की सीरीज, ठीक है, related group of related values होती हैं, ठीक है, टिक मार्क होता है, प्लॉट एरिया, ग्रिड लाइंस आती है, चार्ट एक्सेस, लेजेंड्स आते हैं। टाइप्स ऑफ चार्ट्स है तो टाइप्स ऑफ चार्ट में आते हैं pie, line, area, column, bar and scatter chart आते हैं आपके, ठीक है। तो पाई चार्ट जो है आपका लाइक सबसे पहले तो आपने क्या करना है, डेटा करना है फील्ड, और उसके बाद जो है इंसर्ट पे जाना है। इंसर्ट में आपने जो है ये आपका two D pie, three D pie, ठीक है, इस तरह से आपके चार्ट आ जाते हैं, ठीक है। आपने पहले सिलेक्ट कर लेना जो आपका डेटा है और इस तरह से आपको ये मेंशन करके बता देगा अलग अलग डेटा, ठीक है आपको, ओके। फिर आता है आपका कॉलम चार्ट, तो कॉलम चार्ट जो है आपको ग्राफ के रूप में बताता है वर्टिकल बार्स में, ठीक है। तो ये एक आपने डेटा टाइप कर लिया, ठीक है, आप कॉलम चार्ट पे गए तो इस तरह से आपको ये कॉलम चार्ट बताता है, ठीक है, इस फॉर्म में आ जाएगा आपका column chart. Now line chart, तो इस तरह से आता है आपका लाइन। डन आपका आता है बार चार्ट। बार चार्ट जो है एक ग्राफ होता है जो कि हॉरिजॉन्टल बार्स के साथ जो है एक्सिस वैल्यूज पर जो है डिस्प्ले करता है, ठीक है, display on the bottom of the graph, जो कि आपके ग्राफ के बॉटम पे आपको डिस्प्ले करता है, ठीक है। तो it is a graphical object use to represent data in your Excel spreadsheet. सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने डेटा टाइप करना है एमएस एक्सेल में जाके, एंड now आपने जो है फिर इंसर्ट में जाके जो है आपने चार्ट रिबन पे जाना है। यहाँ पे आपको जो है ये आ गया बार चार्ट। बार चार्ट में two D chart, three D, cylinder, cone, pyramid और भी बहुत सारे जो ऑल चार्ट टाइप्स यहाँ से क्लिक करके आप निकाल सकते हैं। तो ये आपका चार्ट के स्टाइल आ गया कि किस तरह से आपको चार्ट को आ, कौन से स्टाइल में चूज करना है, तो आप यहाँ से अपने अकॉर्डिंग जो है चूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमने जो इस तरह के चार्ट को लिया है तो ये आपको दिखा रहा है संडे, सैटरडे, फ्राइडे, ठीक है, डेज वाइज जो है आपका टेम्परेचर शो कर रहा है, टेम्परेचर का हमने डेटा बनाया है तो ये दिखा रहा है आपका, ठीक है। उसके बाद आता है आपका एरिया चार्ट। तो an area chart is a line chart with the areas below the lines filled with colours. Area chart जो एक लाइन चार्ट होता है जो कि आपको एरिया को दिखाता है, जो आपका डेटा होता है जो कि अलग अलग कलर से जो फिल होता है, ठीक है। Use stacked area chart to display the contribution of each value to a total over time.
नाउ यहाँ पे आप देखिए, आपने सबसे पहले टाइप करना है डेटा, ये आपने डेटा टाइप कर लिया। And now there are different types of area chart, choose any one of them. तो यहाँ पे जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ चार्ट आ गए हैं, इंसर्ट पे आपने जो है चार्ट रिबन पे जाना है। यहाँ पे एरिया चार्ट आ गया, ये एरिया चार्ट है, two D chart, three D chart, ठीक है। तो इस तरह से आप इसमें से कोई भी आपको जो ठीक लगता है आप इसमें से चूज कर सकते हैं। और जैसे हमने ये एक चूज किया है तो इस तरह से ये अलग अलग आपको कलर में दिखा रहा है। ओके, फिर आता है आपका स्कैटर चार्ट। तो स्कैटर चार्ट जो है एक्स वाई चार्ट होता है, ठीक है, जो कि हमने आपको पहले बताया कि साइंटिफिक एक्स वाई डाटा जो होता है इसमें यूज करते हैं, इसमें वेरिएबल एक्स एंड वाई आता है, ठीक है। तो X Y, X and Y variable, variable जो होता है वेरिएबल, तो यहाँ पे देखिए आपने सबसे पहले जो है डेटा को टाइप करना है एंड नाउ आपने जो है चार्ट इंसर्ट में जाके चार्ट रिबन से स्कैटर चार्ट को यूज कर लेना है। तो स्कैटर चार्ट में आपको डिफरेंट टाइप्स ऑफ चार्ट आ जाएंगे, स्टाइल आ जाएंगे, इस तरह से आप जो कोई भी चूज कर सकते हैं। ये हमारा डेटा है, तो ये हमारा डेटा जो आप देखिए यहाँ पे अलग अलग कलर में दिखा रहा है, ठीक है। तो ये आपके जो है वेयर्स, डॉल्फिन्स एंड व्हेल्स को अलग-अलग कलर से और अलग-अलग डायग्राम के माध्यम से शो कर रहा है। आगे आप देखिए मैक्रोज इन वर्कशीट। वर्कशीट में जो मैक्रोज क्या होते हैं, तो macros are very useful where we want to repeat same steps repeated. Macro जो है बहुत यूजफुल होता है जब आपको जो है सेम स्टेप को जो है रिपीट करना चाहते हैं तो आप वहां पे यूजफुल होता है। A macro is a series of commands that is group together so that we can run. तो बोलता है कि ये मैक्रो जो एक सीरीज होती है कमांड्स की जो कि जो कि ग्रुप्ड होते हैं together so that we can run whenever we need to perform the specific task को जो अगर हमने परफॉर्म करना है तो इसकी हमें जरूरत होती है। We can use macros in Excel to save time by automatic task that we perform frequently. तो इसमें जो हमारा टाइम जो है वो कम कंज्यूम होता है, ठीक है। मैक्रो जो recorder easy way to create many macros. Macro recorder जो है इसमें जो मैक्रो रिकॉर्डर होता है वो बहुत इजी तरीका है बहुत सारे मैक्रोज को क्रिएट करने का। And when we record a macro, Excel stores information about each step you take as you perform a series of commands and we then run the macro to repeat or play back the set of commands. ठीक है, तो ये जो है आपको दिखा रहा है showing tab without developer tab है आपकी, ठीक है। ये है देखिए आप यहाँ पे, तो ये है file, home, insert, page layout, formula, data and review and view. हम जो है यहाँ पे डेटा में गए हैं, ठीक है, ये हमारा डेटा है। तो यहाँ पे देखिए आप जो है ये डेवलपर टैब सेटिंग है, ठीक है, इसमें से आप जो है चूज कर सकते हैं, ठीक है, एक्सेल ऑप्शन में जाके, ओके, ठीक है। तो हमने जो है ये आपका निकालिए कस्टमाइज रिबन, यहाँ से आप जो है चूज कर सकते हैं, सेटिंग कर सकते हैं। एंड नाउ ये है displaying the developer tab tab to work with macros in Excel, ठीक है। तो मैक्सो मैक्रो में जो है आप इसमें एक्सेल में वर्क कैसे करेंगे, ठीक है। तो रिकॉर्डिंग अ मैक्रो, तो रिकॉर्ड करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, choose record macro in the code group of the developer tab. Developer tab से जो है आपने क्या करना है, पहले रिकॉर्ड मैक्रो को चूज करना है, ठीक है। डेवलपर में जाके आपने Type a name for the macro in the macro name text box. आपने फिर जो है मैक्रो नेम टेक्स्ट बॉक्स जो ओपन होगा वहाँ पे आपने मैक्रो का नाम देना है, या assign a shortcut key to macro, या फिर आप जो है मैक्रो का नाम देके शॉर्टकट की, जैसे आपने control plus shift plus N type कर दिया, अगर आप कंट्रोल के साथ शिफ्ट और एन प्रेस करेंगे तो आपकी जो है मैक्रो ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो ओके कर देंगे। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन भी आप इसमें टाइप कर सकते हैं। And, uh, on the store macro in drop down list select where we want to store the macro. उसमें जो आप चूज कर सकते हैं कि आपको जो है मैक्रो को कहाँ स्टोर करना है, दिस वर्कबुक, नई वर्कबुक में या सेम उसी वर्कबुक में, पर्सनल मैक्रो बुक भी आप क्रिएट कर सकते हैं। And then click on okay कर देंगे। Perform the actions you want to record. अगर आपको जो है इसको रिकॉर्ड करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, Excel records our steps exactly what we can also record the steps related to any current cell and choose stop recording in the code group of the developer task tab. और वहीं पे आगे डेवलपर टैब में ही जाकर आपको कोड ग्रुप में जो है इसको स्टॉप रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। तो इसी के साथ हमारी ये UNIT 4 का जो आपका syllabus था हम कंप्लीट करते हैं और साथ में आपका जो term 2 का एग्जाम है एचपी बोर्ड का वो भी हम खत्म करते हैं। तो हम जो है अब आपके लिए नेक्स्ट वीडियो जो है एक्सरसाइज के लेके आएँगे, कंप्लीट एक्सरसाइज आएगी विद एक्स्ट्रा एमसीक्यूज भी आएँगे जो आपकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो है इंपॉर्टेंट होंगे वो भी हम आपको यहाँ पे करवाएँगे और फुल एक्सप्लेनेशन के साथ करवाएँगे। तो जुड़े रहिएगा हमारे चैनल के साथ, बहुत जल्द जो है हम आपके लिए वो वीडियो भी लेके आएँगे। और आप सभी से रिक्वेस्ट है स्टूडेंट्स की प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपको हमारे वीडियो कैसा लगा। एंड इस तरह से फिर हम जो है आपके लिए और भी वीडियो लाते रहेंगे। तो सब्सक्राइब जरूर करना हिट द लाइक बटन पर and press the bell icon for latest videos notification. So thank you, thanks for watching.